खबर bahraich से है। bahraich में आदमखोर भेड़िए ने फिर से हमला किया है। भेड़िए ने सात साल के पारस के गले पर पंजा मारा है, जिससे बच्चा घायल हुआ है। रात में सोते समय आदमखोर भेड़िए ने हमला किया। बच्चे को अस्पताल में भर्ती कराया गया। घायल बच्चा जंगलपुरवा का रहने वाला है। एक बुजुर्ग पर भी अटैक किया गया है। बुजुर्ग का अभी इलाज जारी है। तो देख सकते हैं आप तस्वीर, जिस बच्चे पर अटैक हुआ है bahraich में लगातार आदमखोर भेड़िए की दहशत जारी है और लोग परेशान हो चुके हैं, डर के साय में जीने को मजबूर हैं। दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं एक बुजुर्ग की, जिस पर भेड़िए ने अटैक किया है।
इस वक्त आप देख सकते हैं कि नकाही गांव का ये बच्चा है, जहां पर करीब डेढ़ से दो बजे के करीब इन आदमखोर भेड़ियों ने इस पर हमला किया। इसकी गर्दन पर आप देख सकते हैं कि गंभीर रूप से ये घायल हुआ, जिसके बाद इसको महसी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। हम जब हमला हुआ तो उस वक्त चारपाई पर इसकी मां भी मौजूद थी, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। कितने बजे की घटना है, पूरी बात बताइए, कैसे हमला हुआ?
डेढ़ बजे के बाद थी आया भेड़िया और लौंडे का पकड़ लिहिस। तो हम हल्ला करें, उसके ऊपर हाथ रखे रहें, तब हल्ला किए हैं, तब भगा है। और जान ना मिला, कैसी गवाह भाग के।
तो क्या क्या ये बच्चा उस वक्त घर के बाहर सो रहा था, छत पे सो रहा था, क्यों, कैसे अंदर घुसा वो?
अंगना में गेट ना, अंगना में सोत रहे, अंधेर सब है, खाली गेट नहीं रहे।
तो जैसा कि आपने सुना कि अधिकतर मामलों में गेट न होने पर सीधे भेड़िया जो है वो अंदर घुस रहा है और बच्चों को टारगेट कर रहा है। बेटा, क्या नाम है आपका?
पारस।
पारस, क्या, कैसे ये पूरी घटना हुई, बताइए पूरी बात।
अंगना में गेट ना रहा है, अब ला के भेड़िया हम पकड़ के देखो, हम गोड़ खाई चला हम पकड़ तब जाके तो पकड़ के खटिया देखो पकड़ लिया तो ना कैसे भाग गए। हमारे उनका नाना घुरन तो उठे हैं तो भाग है बड़ी तेज।
तो, तो जैसा कि आपने सुना, ये बच्चा कह रहा है कि इसके घर में गेट नहीं था, जिसके चलते देर रात ये भेड़िया घुसा और उसके बाद इस पर हमला किया, क्योंकि इसकी मां इसके साथ सो रही थी, तो उन्होंने जब भेड़िए को भगाया तब वो जाकर इसे छोड़कर भागा। इसके साथ ही एक शख्स और है जो भेड़िए के हमले में गंभीर रूप से घायल हुआ है, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की जानेंगे कि क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम दरिया कुट के रहने वाले हैं।
ये बताइए कि कैसे ये पूरा हमला हुआ, कितने बजे की बात है?
चार बजे भोर की बात है और हम बाथरूम करने गए, वहां से वापस आए और चारपाई पर बैठे थे और वो जानवर आया, हमको पकड़ लिया पीछे से।
हाँ।
पकड़ लिया हमको तो कौनी मेरे के जैसे सोए हुए तो तुम डालते, लेकिन उसका जब उसका गर्दन जब हमारे हाथ में आया, जोर लगा के जब दाबे हैं तो वो छोड़ दिया हमको, तो वो भगा। आगे के पतला है, पीछे के मोट है, बार भी हैं उनके बड़े बड़े। ठीक है।
तो जैसा कि आपने सुना कि आदमखोर भेड़िया इस लेवल पे एग्रेसिव है कि जैसे ही लोग रात में दरवाजा खोलते हैं वैसे ही वो पहले से घात लगाकर बैठा हुआ था, वहां पर उसने अटैक किया।
Bahraich में आदमखोर भेड़ियों ने अब तक उनतालीस लोगों पर अटैक किया है, जिसमें नौ लोगों की जान चली गई है, आठ बच्चे शामिल हैं। घायलों की बात करें तो तीस लोग आदमखोर भेड़िए के हमलों में घायल हुए हैं। हमारे संवाददाता ने महसी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टर से बातचीत की है।
आदमखोर भेड़ियों के हमले से लगातार इस पूरे इलाके में दहशत व्याप्त है। इस वक्त मैं महसी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में पहुंचा हूं, जहां के प्रभारी इस वक्त डॉक्टर आशीष वर्मा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिससे बात करेंगे। सर, लगातार भेड़ियों के हमले जारी हैं, आज भी दो लोगों को एडमिट कराया गया है, क्या हालत है उनकी, कैसी है?
इनकी हालत गंभीर नहीं है, गम, नॉर्मल इंजरीज आई हैं जिसका प्राइमरी उपचार कर दिया गया है और वो खतरे के बाहर हैं अभी फिलहाल।
सर, अगर देखा जाए तो अब तक लगभग कितने लोगों पर भेड़िया हमला कर चुका है, कितने लोगों को यहां पर भर्ती कराया गया?
इन दोनों लोगों को मिला लिया जाए तो तीस लोग सिंपल इंजरी से ग्रसित लोग हैं हमारे पास थे, अभी टोटल तीस लोग हो जाएंगे।
तो जैसा कि आप डॉक्टर साहब बता रहे हैं, आप वो लिस्ट देख सकते हैं कि यहाँ पर एक लिस्ट लगाई गई है जिसमें बाकायदा हर उस शख्स का नाम और एड्रेस का भी जिक्र किया गया है जो आदमखोर भेड़ियों के हमले से घायल हुए हैं। इस लिस्ट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब तक 30 लोगों को ऑफिशियल तौर पर ये भेड़िया हमला कर घायल कर चुका है और यही कारण है कि लगातार इस पूरे इलाके में दहशत का माहौल है, खौफ का माहौल है। वन विभाग की लाख कोशिशों के बावजूद आदमखोर भेड़ियों के न पकड़े जाने से लोग खासा निराश हैं और बेहद डरे और सहमे भी हुए हैं। लोगों को उम्मीद है, वन विभाग भी ये कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द इन आदमखोर भेड़ियों को पकड़ा जाए ताकि न सिर्फ इनके हमले कम हों बल्कि इस इलाके में व्याप्त दहशत को भी कम किया जा सके। अब देखना यह होगा कि वन विभाग को आखिर ये सफलता कब मिलती है। कैमरामैन रवि गुप्ता के साथ राजीव प्रताप सिंह, News18 Bahraich.
Bahraich में अब भी भेड़ियों की दहशत बरकरार है। वन विभाग की टीम लगातार सर्च ऑपरेशन चला रही है। विभाग की टीम ने दोनों भेड़ियों को पकड़ने के लिए प्रयास शुरू कर दिया है और लगातार ही ये प्रयास चल रहा है। Bahraich में आठ बच्चों समेत नौ लोगों की भेड़ियों ने जान ले ली और चार आदमखोर भेड़ियों को वन विभाग की टीम पकड़ भी चुकी है, लेकिन अभी कई और भेड़ियों को पकड़ना बाकी है। लगातार वन विभाग को ये चकमा दे रहे हैं।
Bahraich में आतंक का पर्याय बने इन भेड़ियों को पकड़ने के लिए वन विभाग लगातार कोशिश कर रहा है, जिसके तहत कल शनिवार को दो बार भेड़िए ट्रेस हुए, एक बार सुबह के पहर में और दूसरी बार देर शाम को ट्रैक हुए। दोनों ही थर्मल रडार में कैच किए गए। दोनों भेड़िए एक साथ मूवमेंट कर रहे थे, जिसके बाद घेराबंदी की गई। लेकिन दुर्भाग्यवश देर रात ये जो वन विभाग का ट्रैप था उसमें एक बार फिर चकमा देकर ये भागने में कामयाब हो गए। मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि वन विभाग न सिर्फ ड्रोन कैमरों के जरिए निगरानी कर रहा था, आप देख सकते हैं जो ये पिंजरा है इसमें बकरी रख के भी कई जगह इस तरह के पिंजरे लगाए गए थे ताकि इस आदमखोर भेड़िए को फंसाया जा सके। दूसरी बार सुबह ड्रोन के आ, कवरेज से बाहर जाने के बाद एक बार फिर वन विभाग ने अपना ये ऑपरेशन शुरू कर दिया है और कोशिश कर रहे हैं कि इस इलाके में जहां पर इस हम मैं खड़ा हूं, ये गुरबख्श पुरवा का इलाका है, यहीं पर बीते दिनों कई आदमखोर भेड़ियों को ट्रैक किया गया था, उनको रेस्क्यू किया गया था। ऐसे में आप देख सकते हैं कि वन विभाग के बड़े ऑफिसर्स एक बार फिर से यहां पहुंच चुके हैं। सर, क्या अपडेट है?
बस ऑपरेशन शुरू होने वाला है, अभी कुछ डिटेक्ट हुआ है तो हमारी पूरी टीम लगने वाली है, आगे लगी हुई भी है दो चार टीमें। तो अब और लोगों को, वाचरों को और जितने लोग हैं सारे लोगों को इकट्ठा किया जा रहा है।
सर, क्या कल ड्रोन कैमरे में कैद हुए थे दोनों तेंदुए, दोनों भेड़िए दिखे थे, उसके बाद एक बार फिर वो भाग गए?
उनका मूवमेंट बहुत तेज, अब तो धीरे धीरे जो ड्रोन की आवाज़ है उसको पहचानने लगे हैं। जैसे ही आवाज़ देखते हैं, सुनते हैं, उसके बाद वो बहुत लंबी दूरी तय करते हैं। एक मिनट, एक घंटे में हमको लग रहा है चार पाँच किलोमीटर चले जाते हैं। तो अब बहुत मुश्किल हो रहा है, लेकिन तब भी हमारी टीम लगी हुई है।
लखीमपुर खीरी में बाघ और तेंदुए के हमले से 28 दिन में चार लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले चार दिनों से वन विभाग आदमखोर बाघ को पकड़ने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहा है। ड्रोन कैमरों की मदद से बाघ की तलाश की जा रही है। बाघ को पकड़ने के लिए इलाके में चार पिंजरे लगाए गए हैं, साथ ही 24 ट्रैप कैमरे लगाए गए हैं। तो चार पिंजरे बाघ को ट्रैप करने के लिए लगाए गए हैं। आदमखोर भेड़ियों को लेकर लगातार वन विभाग का सर्च ऑपरेशन जारी है।